हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। आप सभी का फिर से स्वागत है अपने YouTube channel Mohammad Yusuf FLP में, जिसके माध्यम से हम आप लोगों को लाइफ स्टाइल डिसीज़ के प्रति जागरूक रहने की जानकारी देते हैं। हमारी संस्था के बेहतरीन प्रोडक्ट के साथ आज ऐसे ही बेहतरीन फूड सप्लीमेंट की जानकारी मैं आप सभी दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये जानकारी बहुत महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों, आज हम जानते हैं Moridoc Capsule के बारे में। दोस्तों, मोरिडॉक लीफ का इस्तेमाल हजारों साल से आयुर्वेदिक दवाइयों को बनाने के लिए किया जाता रहा है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स, खनिज पदार्थ, एंटीऑक्सीडेंट, क्लोरोफिल और सभी अमाइनो एसिड पाई जाती हैं और इसे ताज़ी पत्तियों की तुलना में इसे सुखाकर पाउडर के रूप में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। एक शोध में इस बात की जानकारी हुई कि मोरिंगा लीफ में protein, vitamin C, beta carotene, calcium, potassium और एंटीऑक्सीडेंट के अलावा एस्कॉर्बिक एसिड, फॉलिक और फेनोलिक मिलते हैं और लगभग 40 से अधिक प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। एंटीबैक्टीरियल और इन्फ्लामेशन गुण इसमें मौजूद होते हैं, जिससे इसका प्रयोग बहुत सारी बीमारियों के इलाज में किया जाता है। आइए जानते हैं कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स से मिलकर इस प्रोडक्ट को तैयार किया गया है। इसमें सबसे पहला ingredients moringa seed powder 200 gram, moringa leaf powder 150 gram, amla powder 100 gram. Dose एक एक कैप्सूल आपको दो टाइम खाना खाने के बाद यूज करना है। जब भी आपको इस कैप्सूल का इस्तेमाल करना हो तो इसके साथ दूध का इस्तेमाल ज़रूर करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर Moridoc Capsule को इस्तेमाल करते हैं तो इसके क्या फ़ायदे होते हैं? Moridoc Capsule शुगर के लक्षणों को कम करने में आपकी बहुत सहायता करता है। ये इंसुलिन के स्तर और संवेदनशीलता को भी बढ़ा सकती है, जिससे मधुमेह रोगी को फ़ायदा मिलता है। मोरिडॉक के फ़ायदे आपके दिल के ख़राब कोलेस्ट्रॉल से बचाने का काम करता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड की मात्रा होती है जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम कर सकती है। मोरिडॉक के सेवन से उच्च रक्तचाप बीपी के रोगियों को फ़ायदा मिलता है। Moridoc Capsule में विटामिन उच्च मात्रा में होता है, जो गाजर की तुलना में चार गुना अधिक है, जो हमारी आंखों की सुरक्षा के लिए बहुत लाभकारी है। मोरिडॉक में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन्स पाए जाते हैं, जो प्रतिरक्षा कोशिकाओं की कार्य क्षमता को बढ़ाने और वायरस या बैक्टीरिया के प्रभाव को कम करने में सहायक होते हैं। साथ ही साथ ये एनीमिया के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। कब्ज की समस्या में, पथरी के दर्द में और ब्रेन को हेल्दी रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोस्तों, आज हमने आपको वीडियो के माध्यम से बात की AWPL के मोरिंगा कैप्सूल के बारे में। I hope आपको ये जानकारी कैसी लगी, आप हमें कमेंट्स ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे हमारी आने वाली नई जानकारी और नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you दोस्तों।